हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाएँगे पुरानी Shirt से ब्यूटीफुल सा एक गर्ल टॉप और बहुत आसान तरीके से। बस कुछ काम ही इसमें हमें करने हैं और हमारा गर्ल टॉप बनके तैयार हो जाएगा। ये देखिए कितना सुंदर जो है इस Shirt को हमने रीयूज़ किया है। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें कॉलर इसका निकाल लेना है। ये देखिए यहाँ से मैं बटन निकाल रही हूँ। हमें ज़्यादा इसमें कुछ नहीं करना है, बस कुछ काम करने हैं जो भी कि आपको मैं इस वीडियो में दिखाऊंगी। सबसे पहले हम इसका कॉलर जो है वो निकाल देंगे और उसके बाद फिर हम बाजू के जो हमारे ये आगे का जो कफ डिज़ाइन है ना, ये हम इसका निकाल देंगे। तो देखिए कॉलर मैंने इसका निकाल दिया है और बाजू को मैंने दोनों को इस तरह से रखा है ताकि हमारे दोनों जो बाजू है वो इकट्ठे ही बराबर से कटे। तो देखिए इतना हम इसको कट कर लेंगे और जो बाकी का जो ये कटा हुआ पीस जो हमारा बाजू का बचेगा इसका हम आगे फ्रिल लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से इतना मैं ये कर रही हूँ ऐसे और इसका फिर हम जोड़ कर फ्रिल बड़ी सी बना लेंगे। और दोनों बाजू के लिए मुझे ये चाहिए तो इस तरह से बीच में ये कट कर ली हूँ मैं। ये देखिए ये चार टुकड़े हमारे इस तरह से बन गए और बीच में ऐसे हम इसको जोड़ लेंगे तो ये लंबा सा फिर पट्टी जैसे बन जाएगा और फ्रिल्स इसमें फिर हमारी अच्छे से आ जाएगी। इस तरह से देखिए हम इसको फिर बनाएंगे। अब हम Shirt में नेक डिज़ाइन बनाएंगे तो इसको अब अच्छे से बराबर करके सीधा करके रख लेंगे। अब देखिए जो मैंने बटन खोल लेते थे, एक बटन हमारा ऊपर का जो है वो निकल जाता है इसमें और बटन बंद कर रही हूँ और फिर इसमें हम राउंड शेप देंगे। तो ये आप ध्यान से दीजिएगा, दोनों साइड का बराबर करके आप नाप के दे सकते हो। इस तरह से देखिए हमें ये देनी है और इसको हम कट कर लेंगे। और फिर यहाँ पे हम डोरी लगाएंगे तो फिर ये जो हमारा बड़ा दिख रहा है ना, पर छोटा हो जाएगा। जब हम डोरी इसमें लगाएंगे डिज़ाइन भी बन जाएगा और छोटा भी। फिर यहाँ पे देखिए इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। इतना फोल्ड करना है कि हमारी जो डोरी है ना वो इसमें से पास हो जाए। अब इसको स्टिच कर लेते हैं। और प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर आप मेरी वीडियो में फ़र्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बने बेल आइकन के साथ, ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो जल्दी से मिल जाए। और अगर आपको मेरा ये आज का आइडिया अच्छा लगेगा तो एक लाइक ज़रूर कर दें। तो ये देखिए ऐसे करके हम इसमें पूरे में सिलाई अब लगा लेंगे। और ये देखिए इस तरह से सिलाई इसमें लग चुकी है। अब हम बाजू में फ्रिल्स लगाएंगे जो हमने काटी थी ना ये वाली, तो इसको हम डबल करके फिर लगाएंगे। देखिए बीच से इसमें मैंने सिलाई लगा ली है, एक लंबी सी मैंने इस तरह से इसको बना लिया है। और इस तरह से देखिए डबल करके इसमें हम चूनर डालते जाएंगे और बाजू में फिर लगा लेंगे।
इसी तरह दोनों बाजू में फ्रिल्स लगा लेंगे और ऊपर से इसमें एक और सिलाई फिर हमने लगानी है। इसके ऊपर से देखिए यहाँ पे एक सिलाई या दो सिलाई और लगाएँगे। तो देखिए बाजू में फ्रिल्स भी लग चुकी है और अब हम बनाएँगे डोरी। दोनों बाजू में लगा ली, अभी मैंने फिटिंग नहीं दी है इसमें और डोरी हम इसमें लगाएँगे। अगर आपके पास इस तरह की रेडीमेड डोरी है तो आप वो लगा सकते हैं या कपड़े की मैचिंग डोरी भी इसमें लगा सकते हैं। मेरे पास देखिए मैं ये वाली लगा रही हूँ क्योंकि Shirt में इसके कलर का जो है थोड़ा सा हाँ, कपड़ा है, इसमें डिज़ाइन है इसलिए। और अगर आपके पास रेडीमेड डोरी है तो वो और भी सुंदर इसमें लगेगी। तो इस तरह से देखिए लगाएँगे। डोरी ना पतली सी बनाइएगा ताकि इसमें से देखिए ये पास हो जाए। तो अब मैं इसमें डोरी लगा लेती हूँ और कमर में फिटिंग देने के लिए हम इसमें इलास्टिक लगाएँगे। तो ज़्यादा हम Shirt में कुछ भी नहीं करेंगे, बस थोड़ा बहुत चेंजेस हमने इसमें करना है। तो ये देखिए अब जो है नेक डिज़ाइन अपने नेक के हिसाब से इसको फिट कर सकते हैं अब। और कमर में फिटिंग देने के लिए देखिए ये मैंने ली है पतली वाली इलास्टिक, तो इसको हम लगाएंगे। तो इसको हम उल्टा साइड में लगाएंगे। तो बटन खोल के यहाँ से कमर तक का आप निशान आपने लगाना है चौदह इंच का। चौदह इंच का निशान इस तरह से लगा के उल्टी साइड में, और फिर इसमें पूरी निशान लगाने से ना वो सीधी फिर हमारी इलास्टिक इसमें लगेगी। तो पहले आप इसमें इस तरह से निशान लगा लें और फिर इसमें इलास्टिक हम लगाएंगे। और इलास्टिक को हमने ना खींच के लगाना है, तो कपड़े में अपने आप इसमें चुनट बनती जाएगी। अभी मैं आपको मशीन में दिखाती हूँ। ये देखिए एक साइड में इस तरह से इलास्टिक को हम खींचेंगे, अपने आप कपड़े में जो है वो चुनट बनती जाएगी। निशान हमने पहले से लगा लिए हैं। तो अब मैं ये पूरा आपको लगा के दिखाती हूँ। ये आप देख सकते हो अपने आप इसमें चुनट बन रही है। तो जी पूरे टॉप में देखिए मैंने इलास्टिक अब लगा ली है और अपने आप इसमें कमर की शेप देखिए आ गई। और हमारी पुरानी Shirt से देखिए कितना सुंदर गर्ल्स टॉप बन के तैयार है और Shirt का फिर से रीयूज़ हो गया। और अगर आपको मेरा ये आइडिया अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर दें। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। और लास्ट तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।